मुझे बहुत भूग लगी है हाँ मुझे भी जो कहां चला गया वो तो हमें नाश्टे के लिए किसी खास जगह पर ले जाने वाला था चलो चल कर देखते हैं कि कहीं उसने सब कुछ रास्ते में ही तो नहीं खा लिया दोस्तो मैं बेकरी वाली महिला का इंतिजार कर रहा था पर वो अभी तक आई ही नहीं मैंने जब चारों तरफ सबसे पूछा तो पता चला ये सब मेरे आने से पहले हुआ बेकरी वाली महिला ने अपने परिवार के लिए ब्रेट बनाई उनके पती और बेटा और खाने की मेज पर बैठे थे थोड़ा सांटा बचा है आज मैं तुम्हारे लिए कुछ खास चीज बनाऊँगी ये मैं तुम्हारे लिए जिंजर ब्रेड मैन बनाऊँगी मैं गोल्ड टॉफियों से उसकी आँखे बनाऊँगी और मलाई से उसके मुस्कुराते होट नन वादमा इसे जल्दी से पका दीजिये मुझे बहुत जोर की भूख लगी है भाग भाग के ठक जाओगे मैं हूँ जिंजर ब्रेड मैन मुझे नहीं पगड़ पाओगे अरे नहीं ओ जो ऐसा सिर्फ तुम्हारे साथ ही हो सकता है क्या हम भी उसके पीछे बागें चलो भागते हैं दादा जी क्या आपको पता है कि जिंजर ब्रेड मैन यहां से किस तरफ गया है हाँ हाँ मैंने उसे और पूरे परिवार को उसके पीछे भागते हुए देखा है वो मंदर वाले सड़क पर उस तरफ गये है भाग भाग के ठक जाओगे मैं हुँ जिंजर प्रेड मैन मुझे नहीं पकड़ पाओगे सुबा से इस केट में काम करते करते मुझे भूक लगाई है चलो उसे पकड़ते हैं भाग भाग के ठक जाओगे मैं हुँ जिंजर प्रेड मैन मुझे नहीं पकड़ पाओगे भाग भाग के ठक जाओगे मैं हुँ जिंजर प्रेड मैन मुझे नहीं पकड़ पाओगे भाग भाग के ठक जाओगे मैं हुँ जिंजर प्रेड मैन मुझे नहीं पकड़ पाओगे यह चिंजर प्रेट मैंन कर कर रहा है वो सब को चुड़ा क्यों रहा है इसे दर नहीं लग रहा क्या और इसे कोई सच मुझ खा जाएगा स्वादिश्ट यह जिंजर प्रेट मैं तो बहुत स्वादिश्ट लग रहा है मैं इसे खा जाऊंगी पर उसके पीछे तो पहले से ही काफी लोग है मुझे कोई दूसरा रास्ता ढूणना होगा अब मैं नदी के उस पार कैसे जाऊंँ जब मैं तैर कर नदी पार करूं तो तुम मेरी पूछ पगड़ लेना ओके ठीक है अरे मैं भीग रहा हूँ नदी केरी हो गई है तुम मेरी पीट पर आजाओ मैं अदी भी भीग रहा हूँ नदी और गहरी हो गई है तुम मेरी नाक पर बैठ जाओ मैं इसे पानी से बाहर रखूँगी अब तुम ठीक हो ना अब ठीक है अरे नहीं जो क्या तुम सच मुझ उस जिंजर बिट मैंन को खाना चाहते थे हैं चिंता मत करो शुगर हमें जो के खाने के लिए कुछ जरूर मिल जाएगा हुग कर दाएगा कि ज्या इसे सब्सुर अब शुम कर दोश्व क्याँ कर दाएगा कर दोब